कि यहां पर जिबी हिमाचल प्रदेश के अंदर जीबी में एक बड़ा सुन्दर वॉटर फॉल है वहां पर नहाएंगे सुबह का शनान आज वहीं पर दिखाते हूं आपको ऐभी की एंटरेंस है और यह मेरे पीछे जो आए इदर यहाँ पर टिक्ट कोंटर 20 रुपई इसके अंदर की एंट्री फीश है 20 रुपई की टिक ली पड़ेंगी फिर अंदर ऐंट्री आपको करने देंगे क्यां सारा है तो इसके लिए यहाँ पर इनकी देख़ा ही के झाल झाल लाओ करता है अाम जरी प्रॉड़ कहने लाँ प्रWhy और उलागा टो रगा?」 कर दो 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 कि अब बादे टू यू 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 जी भी वाटर फॉल में नहाने के बाद हम लोगों ने अपने दोस्त का बर्डे सेलिब्रेट किया और वहां पर कुछ हमारे फ्रेंड्स बने जो कि अपनी बाइकों पर गुमने के लिए आए हुए थे और कुछ लोकल्स भी थे जिनको हमने वहां पर इन्वाइट किया जो वहां पर छोटी-छोटी शॉप्स लगा कर बैठे हुए थे उनको बिलाया तो देख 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 अपने हमारे फोटी बनाइट सेलिंगे लाइगी अबाद अब्याधिक अब्सक्ति वहां है हई इन्होने भी भाई को गिुट दी आई है ओर है एं अखे हम और हमें आए अझा étaientल इसे अफği से हैई लर यह नहीं daha गवाने लिग रंट यहां आद आद अब हमार एंकल चैरी सेच्ण है सेलिब्रेशन के बाद हम लोग निकल पड़े आगे की तरफ और हमें यह नहीं पता था कि आगे इस पहाड़ों में इतने खूबसूरत जो पहाड़ें इनके आगे इतना भेंकर एक मनजर हमारा इंतजार कर रहा होगा कि अरुग सेलिब्रेशन के बाद हमें दोगे इतना भें, यह नहीं होगा हमें ऊहीं के आगे इनके आहड़ें के इतना भेंगे टो हमें हमें आगे पूपसूरत पहाड़ों को देखते देखते हम काफी आगे आगे और हमने देखा कि बिल्कुल सामने एक ऐसा पहाड़ था जिस पर बहुत जादा आग लगी थी तो दुहां दुहां वह रखा था पर हमें यह नहीं पता था कि आखरकार हम गलती से उसी पहाड़ की तरफ जा की वह आगए गर रहे हैं पत्थर गिर रहे हैं लैंडस्लाइडिंग होरी हैं यह गाड़ियां आरी हैं बातासा आने लगीया है लोग में हिश्च के आगे रिस्क लेह बड़ा मजबूरी थी कि उनकी पिछे भी नहीं जा सकते हैं कहरों में आग लगने का सबसे कारण होता है कि जो लोग बाहर से आये हो तो घूमने आये होते हैं वा सिगरेट पीड़ी पीधिते और फेंग देते हैं पहाड पिल्कुल सूखे होते हैं में बहुत जल्दी आग पकड़ लेते हैं तो यह अगर भाहाँ पे घूमने जा रहे हो तो गल्तियां ना करें गूमने गे हो तो आराम से अपना गूमो काउप यो पर नुकसान ना करो किसी का